हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की नदियों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, जो कि आपकी आगामी परीक्षा के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होने वाले हैं। ठीक है, तो एक एक सवाल को यहाँ पे हम विस्तार से करने वाले हैं, जानने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करेंगे सवाल नंबर एक से। आपके समक्ष में है, भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? इसके बारे में तो बच्चा बच्चा जानता है कि भारत की सबसे बड़ी नदी के रूप में आप गंगा को जानते हैं और इसके विषय में ज्यादा कुछ बताने की आवश्यकता आपको पड़ेगी नहीं, लेकिन फिर भी जान लीजिए, गंगा भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी है। गंगा की टोटल लंबाई 2525 किलोमीटर है। यह भारत में सर्वाधिक पवित्र मानी जाती है। इसकी उपासना माँ देवी के रूप में की जाती है। यह भारत की बृहत्तम नदी के रूप में परिभाषित होती है। ठीक है, चलिए, इंद्रावती किसकी सहायक कही जाती है? आपने सुना होगा, इंद्रावती नदी को गोदावरी की सहायक कहा जाता है। इंद्रावती नदी मध्य भारत की एक प्रमुख नदी है। इस नदी का उद्गम स्थल उड़ीसा के कालाहांडी जिले के रामथुर थुला मूल में माना जाता है। नदी की लंबाई तकरीबन 535 किलोमीटर है। छत्तीसगढ़ राज्य के दंतेवाड़ा जिले के भद्रकाली में इंद्रावती और गोदावरी नदी का संगम होता है। ये चीजें आपको पता है। सिक्किम और उत्तरी बंगाल की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? सिक्किम और उत्तरी बंगाल की जीवन रेखा किसे कहते हैं? आपके पास तीन नंबर सवाल है। तीस्ता नदी को कहा जाता है। आपको विस्तार से बता दें तो तीस्ता नदी को सिक्किम और उत्तरी बंगाल की जीवन रेखा कहते हैं। सिक्किम और पश्चिम बंगाल से बहती हुई ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है और ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। इसकी टोटल लंबाई लगभग 315 किलोमीटर के आसपास मानी जाती है। लखनऊ का संबंध इनमें से कौन सी नदी से मानेंगे आप? लखनऊ का संबंध गोमती नदी से है। विस्तार से जान लें तो गोमती उत्तर भारत में बहने वाली एक प्रमुख नदी है। इसका उद्गम उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले की तहसील माधोतांडा के पास से माना जाता है। गोमती के किनारे बसे लखनऊ, सुल्तानपुर और जौनपुर प्रमुख नगर माने जाते हैं। क्लियर? चलिए, गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? उत्तर की बात करेंगे, इसकी संयुक्त जलधारा को आप मेघना कहते हो। विस्तार से जान लें तो गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा कहा जाता है, ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना कहते हैं। गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों की धारा जब मिलती है उसे मेघना कहा जाता है और यही मेघना आपका संसार का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है।
भारत की सबसे ज्यादा नौगम्य दो नदियां कौन सी हैं? उत्तर की बात करेंगे गंगा और ब्रह्मपुत्र। ये भारत की दो सबसे बड़ी नौगम्य नदियां हैं। गंगा और ब्रह्मपुत्र के विषय में अगर हम बात करेंगे तो ये सबसे ज्यादा नौगम्य नदियां मानी जाती हैं। इसके बारे में विस्तार से जान लें। एक नदी, नहर या झील को नौगम्य उस स्थिति में कहा जाता है यदि इसकी गहराई, चौड़ाई और गति इतनी हो कोई जलयान इसे आसानी से पार कर जाए। ठीक है, तो आपको याद रखना है और बड़ा इंपॉर्टेंट है। इनमें से किस नदी को चंद्रभागा नदी भी कहा जाता है? तो भीमा नदी को आप चंद्रभागा के नाम से भी जानते हैं। इसका उद्गम पश्चिमी घाट की भीमशंकर पर्वत श्रेणी से माना जाता है। भीमा इसे चंद्रभागा नदी भी कहते हैं। ये भारत के पश्चिमी व दक्षिणी भाग में एक प्रमुख नदी है। यह दक्षिण पूर्वी दिशा में 861 किलोमीटर बहती है। निम्नलिखित नदियों में से भारत में किस पर सबसे लंबा सड़क सेतु है? आठ के जवाब की बात करेंगे, आपका लोहित यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। लोहित नदी पूर्वी तिब्बत के जयालछू पर्वत श्रेणी से निकलती है। लोहित नदी भारत के अरुणाचल प्रदेश और असम में बहने वाली एक नदी है। यह ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। भूपेन हजारिका सेतु या ढोलिया साद, साद, ढोला सादिया सेतु आपको इसी से संबंधित प्रतीत होता है। चलिए, सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाने का कार्य करती है? तो सुंदरवन का डेल्टा गंगा और ब्रह्मपुत्र की नदियां मिलकर बनाती हैं। सुंदरवन दक्षिणी बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा मेघना के द्वारा निर्मित है। सुंदरवन या सुंदरबन भारत का तथा बांग्लादेश में स्थित विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा माना जाता है। ठीक है, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम क्रमशः कहां से माना जाता है? उत्तर की बात करेंगे उत्तराखंड और तिब्बत। गंगोत्री हिमनद उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में स्थित है, जहां गोमुख से भागीरथी निकलती है। भागीरथी देवप्रयाग में अलकनंदा नदी से मिल जाती है। इस संगम के बाद गंगा नदी का निर्माण होता है और ब्रह्मपुत्र का उद्गम हिमालय के उत्तर में तिब्बत के पुरंग जिले में स्थित मानसरोवर झील के निकट होता है, जहां इसे यल्लुंग तांगसो के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? सवाल नंबर ग्यारह रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका गंडक हो जाएगा। इनमें से गंडक के बारे में बात करेंगे तो ये भारत से उद्गमित नहीं होती है। यह काली और त्रिशूली नदियों के संगम से बनी है, जो नेपाल की उच्च हिमालय पर्वत श्रेणी से निकलती हैं। गंडक नदी मध्य नेपाल और उत्तरी भारत में बहती है। गंडक को गंडकी नदी भी कहा जाता है। इसके संगम स्थल से भारतीय सीमा तक नदी को नारायणी के नाम से जानते हैं। गंडक नदी पटना के पास गंगा में जाकर मिल जाती है। हेमावती नदी की उपनदी बताना है आपको।
सवाल नंबर बारह है, हेमावती किस नदी की उपनदी है? तो उत्तर की बात करेंगे, ये कावेरी नदी की उपनदी के रूप में इसको जाना जाता है। हेमावती पश्चिमी घाट की पहाड़ियों में कर्नाटक के चिकमंगलूर ज़िले में स्थित बालूर ग्राम के निकट उत्पन्न होती है। यह कावेरी नदी की एक उपनदी है। कृष्णराज सागर नामक नगर के समीप ये कावेरी नदी में विलय हो जाती है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा। तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है? उत्तर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, जो कि आपको याद रखना है। तो यल्लुंग तांगस्पो तिब्बत के पश्चिमी भाग में कैलाश पर्वत के निकट मानसरोवर झील से उत्पन्न होती है। तिब्बत में इसके द्वारा बनाई गई यल्लुंग तांगस्पो महान घाटी विश्व की सबसे गहरी और सबसे बड़ी तंग घाटी कहलाती है। भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में यांगयाप दर्रे से होकर प्रवेश करती है, जहाँ इसे सियांग नदी के रूप में जाना जाता है। क्लियर? तिब्बत में मानसरोवर झील के पास कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो यहाँ पे जो भी नदियाँ आपको दिखाई पड़ रही हैं, चाहे वो सिंधु हो, सतलज हो या ब्रह्मपुत्र हो, सबका उद्गम स्थल सेम है। सबका जवाब यहाँ पे एक ही है और सब तिब्बत के मानसरोवर के निकट निकलती हैं। ठीक है? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन सी कही जाती है? तो यहाँ पे आपका उत्तर हो जाएगा ब्रह्मपुत्र। माजुली या माजोली असम के ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में बसा एक नदी द्वीप है। माजुली दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप होने के लिए जाना जाता है। माजुली को असम की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। निम्नलिखित में कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? गोदावरी, कावेरी, कृष्णा, बेतवा। क्या जवाब देंगे आप? सोलह नंबर सवाल है, सिक्सटीन। जवाब की बात करेंगे, आपका डी हो जाएगा, बेतवा हो जाएगा। यह मध्य प्रदेश में रायसेन ज़िले के कुम्हारा गाँव से निकलती है। बेतवा नदी जिसका प्राचीन नाम वेत्रवती था, ये भारत के मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश राज्यों में बहने वाली एक नदी है। यह यमुना नदी की उपनदी है। यह बुंदेलखंड पठार की सबसे लंबी नदी है। यह हमीरपुर के निकट यमुना में मिल जाती है। निम्नलिखित में कौन सी नदी हिमालय से परे की नदी कहलाती है? सत्रह के उत्तर की बात करेंगे, सतलुज आपका सही होगा। इसका उद्गम मानसरोवर के निकट राक्षस ताल से मानते हैं। सतलुज उत्तरी भारत में बहने वाली एक सदानीरा नदी है। इसका पौराणिक नाम शतुद्री है। इसकी लंबाई लगभग चौदह पचास किलोमीटर है, जो कि आपको याद रखना है। निम्नलिखित नदियों में कौन एक विनाशक नदी कहलाती है? सवाल नंबर अट्ठारह रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका सी यानी कोसी करेक्ट है।
कोसी नदी नेपाल में हिमालय से निकलती है। ये बिहार में भीमनगर के रास्ते से भारत में दाखिल होती है। इसमें आने वाली बाढ़ से बिहार में बहुत तबाही होती है, जिससे इस नदी को बिहार का अभिशाप भी कहा जाता है। इसके भौगोलिक स्वरूप के अनुसार यह पिछले 250 वर्षों में तकरीबन 120 किलोमीटर का विस्तार कर चुकी है। निम्नलिखित में कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी, बंगाल का शोक कौन सी नदी कहलाती है? उत्तर आपका दामोदर हो जाएगा। और दामोदर पश्चिम बंगाल और झारखंड में बहने वाली एक नदी है। दामोदर नदी झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र से निकलती है। यह नदी हुगली नदी के समुद्र में मिलने से पहले इसमें मिल जाती है। दोनों नदियों के मिलने से वहां बाढ़ आ जाती है, जिसके कारण इसको बंगाल का शोक कहा जाता है। वे दो प्रमुख नदियां कौन सी हैं जो अमरकंटक पठार से निकलती हैं परंतु अलग अलग दिशाओं में बहती हैं? यह आपका 20 नंबर रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका नर्मदा और सोन यहाँ पे सही है। मैकल पर्वत के अमरकंटक शिखर से नर्मदा नदी और सोन नदी की उत्पत्ति हुई है। नर्मदा नदी पश्चिम की तरफ जाकर खंबात की खाड़ी में गिरती है, जबकि सोन नदी उत्तर की तरफ बहती हुई पटना बिहार के निकट गंगा में मिल जाती है। ठीक है, चलिए, तवा किसकी सहायक कही जाती है? 21 नंबर है, उत्तर आपका हो जाएगा तवा नर्मदा की सहायक मानी जाती है। तवा मध्य प्रदेश की एक प्रमुख नदी है। इसका उद्गम मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के पंचमढ़ी के महादेव पर्वत श्रृंखला की कालीभीत पहाड़ियों से हुआ है। ये नर्मदा नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है। निम्नलिखित में कौन सी नदी कोसी नदी की एक उपनदी है? सवाल नंबर 22 रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे अरुण सही हो जाएगा। अरुण नदी कोसी नदी की एक महत्वपूर्ण उपनदी है। यह तिब्बत के शिगात्से विभाग के न्यायालयम जिले में महालंगूर हिमालय की ढालों से उत्पन्न होती है, जहां इसे फुंगचू और बुंगचू के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में कौन सी नदी है जिसको आप उड़ीसा का शोक कहते हो? तेईस नंबर के उत्तर की बात करेंगे, महानदी आपका सही हो जाएगा। और महानदी का उद्गम रायपुर के समीप धमतरी जिले में स्थित सिहावा नामक पर्वत श्रेणी से हुआ है। छत्तीसगढ़ तथा उड़ीसा अंचल की सबसे बड़ी नदी है। प्राचीन काल में महानदी का नाम त्रोत्पला था। महानंदा और नीलोत्पला भी महानदी के ही नाम है। इस नदी को उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है। इसका कारण इसकी बाढ़ विभीषिका है। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कपिला किस नदी की सहायक नदी कही जाती है? उत्तर की बात करेंगे, आपका कावेरी हो जाएगा। कपिला नदी, इसे कावेरी नदी भी कहा जाता है। ये भारत के केरल और कर्नाटक राज्यों में बहने वाली एक नदी है। यह कावेरी नदी की एक मुख्य उपनदी है। क्लियर? इंदौर के समीप स्थित जाना पाव पहाड़ी किसका स्रोत माना जाता है? उत्तर हो जाएगा चंबल नदी का। ये नदी इंदौर के समीप जाना पाव पर्वत बाचूपाइट महू से निकलती है।
चंबल नदी मध्य भारत में यमुना नदी की सहायक नदी है। इसका प्राचीन नाम चर्मावती है। इसकी सहायक नदियां शिप्रा, सिंध, काली सिंध और कोनू नदी कहलाती हैं। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है और ये आपके लिए बड़े ही महत्वपूर्ण सवाल थे। भाग एक में हमने कुछ सवाल किए हैं, इसका नेक्स्ट पार्ट आपको जल्द मिलेगा जिसमें हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल करेंगे। इसके अलावा अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जहां से आप ज्वाइन करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। आने वाले सारे बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो बैच आपके निकल चुके हैं उनकी रिकॉर्डिंग देख सकते हैं और जो बैच चल रहे हैं उनके लिए आप इनरोलमेंट कर सकते हैं। अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, सिलेबस के अनुसार पढ़ाई कर सकते हैं, अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, बहुत सारे नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। और कोड आपको यूज करना रहेगा दीपक सिंह वाई टी टेन, और अगर आप ये कोड यूज करते हैं तो आपको पेड क्लास करने का अवसर मिलेगा। चलिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, जल्द मिलेंगे आपसे एक नए पार्ट के।